जैसू, प्रेज्द लोड, हालिलूय, मैं आप सबी का स्वागत करना चाहता हूँ आज की इस लई वाराधना में, प्रभू आप सबी को आशिशते और उसका अनुग्रह आप सबू बर बना रहे मेरे भाई, मेरी बहन, प्रभू की भलाई हम नाप नहीं सकते हैं आज मैं यही दिन भर सोच रहा था कि प्रभू कितना भला है, कितना अच्छा है हम लाख बुरे क्यों ना हूँ, हम कैसे भी हूँ, कहीं के भी हूँ, कुछ भी करते हूँ लेकिन मैंने देखा है कि प्रभू कभी भी उसके बच्चों का साथ नहीं छोड़ते हैं चाहे हम कमजोर हैं, चाहे हम दुरबल हैं, चाहे हम तूट गए हैं, चाहे हमारा दिल घायल है, चाहे हमें अकेला पन लगता है, चाहे हम अंदर से कमजोर मैसूस करते हैं, हम ऐसा मैसूस करते हैं कि शायद इश्वर मुझसे दूर है, इश्वर मेरी प्रार्थना ने सुनता, आता है, इनसान के जीवन में है, इन सारी विचारों से इनसान गुजरता है, इवन प्रभु येश्व जब क्रूस पर थे, तो उन्होंने पुकार कर कहा, पिता, तो ने मुझे क्यों त्याग दिया, तो येश्व की जिंदगी में भी एक ऐसा पल आया, जब उन्हें लगा कि वे पिता से दूर हैं, पिता ने उन्हें त्याग दिया, और हम सब की जिन्दगी में भी कई बार एक ऐसा मोड आता है जब हमें लगता है कि इश्वर मेरे साथ नहीं है इश्वर ने मुझे त्याग दिया है, मुझे छोड़ दिया है, मेरी सुनता नहीं है लेकिन आपने देखा होगा कभी-कभी बच्चा कुछ करता है और मम्मी उसे छुप कर देख रही होती है उधारण के लिए शायद बच्चे के सामने एक बिल्ली या कुट्ता खड़ा है आलांकि मम्मी पीछे है लेकिन छुप गई और वो देखना चाहती है कि क्या करेगा मेरा बच्चा और उस समय में बच्चे का रियक्षन क्या होता है वो उसको देखती है और निहारती है लेकिन पीछे रहती है उसको छोड़ती नहीं है जैसे ही संकट आने वाला होता है या उस पर हमला होने वाला होता है तुरंत मम्मी तोड़कर वो बच्चे को बचाती है है न, अपने देखा होगा, सुना होगा, अपने लाइफ में अनुभव किया होगा, ठीकिसी प्रकार परमेश्वर कई बार छुप कर देखते हैं, बाइबल में लिखा हुआ है, तु वो प्रबु है जो अपने को छिपाता है, तो कई बार प्रबु हमें छिप कर देखते हैं, कि अपना मूँ छिपा लेते हैं हमसे, लेकिन प्रबु हमारे साथ हैं, हमारे करीब हैं, हमारे पास हैं, लेकिन हमें ऐसा मैसूस हो सकता है कि प्रबु मेरे साथ ने, लेकिन वो करीब है, और हम कई तरह की परिक्षाओं से ग गुजरने लगते हैं कश्टों से गुजरने लगते हैं बीमार हो जाते हैं और यहां तक कि सब हमें त्याग देते हैं छोड़ देते हैं और फिर हमें यह भी लगने लगता है शायद परमेश्वर ने भी मुझे त्याग दिया है लेकिन वास्तों में प्रभु हमें देख रह प्रभु आपके साथ है, अपनी आखे बंद करें, प्रार्थना करें, प्रभु की उपस्तिती को गहराई से मैसूस करें, आप से दूर नहीं है, हो सकता है, आपके जीवन में ऐसी बाते चल रही होंगी, कि प्रभु मुझसे दूर है, मुझे छोड़ दिया, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं, प्रभु आपको कभी नहीं छोड़ सकते हैं, उनोंने स्वेम कहा है मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा मैं तुम्हें कभी नहीं त्यागूंगा ऐसा बोलने वाला परमेश्वर जूटा नहीं हो सकता धन्यवाद इशु धन्यवाद इशु धन्यवाद इशु धन्यवाद इशु धन्यवाद दोपने आदाशने है he is with you he loves you he cares for you the it is प्रभू तेरी हो अंधना येशु तेरी आराधना प्रभू तेरी हो अंधना येशु तेरी आराधना तु ही मेरा मालिक है तु ही मेरा प्राण है तु ही मेरा मालिक है तु ही मेरा मालिक है प्रभू तेरी हो अंधना येशु तेरी आराधना येशु तेरी आराधना प्रभू तेरी हो अंधना येशु तेरी आराधना तु ही मेरा मालिक है तु ही मेरा मालिक है तु ही तेरी हो अंधना येशु तेरी आराधना तू ही मेरा मार्ग है, तू ही मेरा ग्यान है तू ही मेरा मार्ग है, तू ही मेरा ग्यान है एक साथ मिल कर गाएंगे रभू तेरी हो वन्दना इशुख तू ही मेरा मार्ग है तू ही मेरा ग्यान है तू ही मेरा ग्यान है तू ही मेरा सब कुछ है तू ही मेरा ग्यान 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 है प्रभू तेरी हो वन्दना इशुख तेरी आराधना तू ही मेरा ग्यान इशुख तेरी आराधना तू ही मेरा ग्यान कि तू ही मेरा ग्यान है कर दो दो तो ही मेरा सब कुछ है तो ही मेरा मीत है तो ही मेरा सब कुछ है तो ही मेरा मीत है तो ही मेरा मीत है प्रभु तेरी हो बंदनाएशु प्रभु तेरी हो बंदनाएशु प्रभु हमारे बीच में समय येशु की आराद ना करें समय मिलकर गाएं प्रभु तेरी हो बंदनाएशु येशु हमारे बीच में है तो तेरी हो बंदनाएशु तेरी आराद नाएशु येशु मेरा मालिक है येशु मेरा प्राण है येशु मेरा मालिक है येशु मेरा प्राण है एक साथ प्रभु तेरी हो बंदनाएशु बार बार काएंगे प्रभू तेरी हो बंदना इशु तेरी आरादिना येसु मेरा विश्वास है येसु मेरा सब कुछ है प्रभू तेरी हो बंदना इशु तेरी आरादिना प्रभू की आरादिना करें प्रभू तेरी आरादिना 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 आरादि हालेलुया आमें येसु प्रभु तेरी आरातना मेरे प्रभु तेरी आरातना आलेलुया प्रभु क्या रातना करेंगे आलेलुया विश्वास के साथ आपा पिता तेरी आरातना आत्मा प्रभु तेरी आरातना आलेलुया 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 मेरे प्रभु जी आरातना ना मेरे मसीह आरागना hallelujah, hallelujah, hallelujah hallelujah, hallelujah, hallelujah तुचğ में प्रभु मेरा जीवन छहिपा तुच प्रभु मेरा सब कुछ पेता जीवन का गड़िया तु है प्रभू पहता जरना तु है प्रभू जीवन का गड़िया तु है प्रभू जंगाई का सोता तु है प्रभू शिवा देने वाला तु है प्रभू बहता जरना तु है प्रभू शिवां का बंगा तु है प्रभू मेरा सब कुछ तु है प्रभू मेरी पवित्रता तु है प्रभू हातों को उठाते हुए इसाने दु है अलेलुया था सुन्या का मालिक तू है प्रभू स्रिस्ती बनाने वाला तु है प्रभू मानव को अपना रूप दिया उसको सजाया सवारा तुने मूँ साथ के संग संग तूठा चला योश्वा को तुने अपिशिक दिया लाल समुत्र को बाट दिया इस राईयों को पार किया हालेलुया हालेलुया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया पर्मपिता तेरी आराधना, मेरे प्रभु जी आराधना राजाओं के राजा प्रभु पात्षाहों के पात्षा प्रभु अभिशेक देने वाला प्रभु श्रिस्ती बनाने वाला प्रभु हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया हमारे दुख को लेकर गोई, सुख देने वाला मेरा प्रभु हालेलुया, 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 हालेलुया सारे बंधन तोड़ता वो थी, आत्म से हम को भरता वही लब यू लॉर तेरी महिमा प्रमपार मुँ महान तेरी जय जय कार हम तारिपर परविश्वर भी आत्मा इस समय उतराए इस भवन में उतराए आत्मा इश्वर का उतराए नतिया घरने साली बजाए सब मिलके सनागाएं दुष्वका आत्मा इस भाग उठे मेरे प्रबू जी आ जाएं तेरी उपस पिती धर दी जिये मेरे जीवन में तेरी महिमा प्रकट हो जाएं इस भवन में तेरी महिमा दिख जाएं जैसे मूसा के संग संग तूथा चला आज मेरे संग संग चलना प्रभू जैसे एलिया को तूने अभिशेक दिया आज मेरा अभिशेक करना प्रभू जैसे दाउत्मा तूने साथ दिया मेरा भी साथ देना प्रभू जैसे पॉल उसको तूने इस्तमाल दिया मेरा भी इस्तमाल करना प्रभू जैसे हन्ना की प्राथना सुन ले प्रभू आज मेरी प्राथना सुनना प्रभू कितना अच्छा मेरा प्रभू ओ कितना भला है मेरा येसू राजा येसू जिन्दा है राजा येसू पवित्र है राजा येसू आ गया मेरे दिल में वो तो आ गया मेरा दिल आनंद से भर ही गया मेरे दिल में शांती ठहरी गई अलेलुया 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 पवित्र आत्मा से भर दिया मेरे जीवन को तुने पवित्र किया ये शुक की उपस्थिती आहे गई इस जीवन में तेरी महिमा हुई हालेलूया, हालेलूया, हालेलूया हालेलूया, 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 हालेलूया आले बाते जाए बाते जाए आलेलुया हलोया लिनो जा अप्रल में पिते करें हर्ली हर्लोया हलोया हर्लोया हलोया सुति करें एक साथ दोनों हाथों को ठाएं सुति करते जाएं हलिलूइया सुति करें आराध ना करें परम्पिता परमेश्वर की तारीब करें घ्रोजोरे बहाँस्य अदिए लिए हालिया हलेलूइया हालिलूइया प्रभु की तारीब करें प्रभु की उपस्थति इस समयारा था यहाई अमारे बीच में, अपने हाथों को खुला रखे, प्रभु की उपस्तिती में आनंद मनाए, माता मर्यम की तरह आनंद मनाए, उसने कहा मेरी आत्मा प्रभु का गुणगान करती है, मेरी आत्मा प्रभु में आनंद मनाती है, ओ जब प्रभु का आनंद आता है, वो आत्मा मे आता है शरीर में नहीं आत्ma से जब आनन दाता है तो शरीड में भी आनन्द आएगगा आं प्राटना करें प्रहूं मुझे आनन्द से भरिये आत्मा का वो आनन आत्मा की वो शान्ति भरेए ओ प्रभु भारी शांति को मेरे मन से निकाल जिसे मैं सच में शांती समझ के बैठा हूँ, जिसे मैं सच में आनंद समझ के बैठा हूँ, वो सच मुछ नहीं है, आनंद नहीं है, वनन तेरे आत्मा का आनंद मुझे दीजिए, तेरे आत्मा का आनंद मुझे दीजिए, दू प्रभु आत्मा के आनंद से भर कर पिता को पुकार उठता था प्रबु जब आनंद से भरते थे वे आनंद से भर कर कहते थे अब्बा पिता अब्बा पिता अब्बा पिता वैसे जब हम पवित्रात्मा से भर जातें उसके आनन से भर जातें अनायसी हमारे अंदर से हमारी आत्मा कै उठती है पुकार उठती है अब्बा हे पिता ओ बच्चा जब आनन्दित होता है तो आनन्द से पापा को भुकारता है पापा वैसे ही पवित्रात्मा की बारे में लिखा हुआ है बाइबिल में वही पवित्रात्मा हमें साहस देता है कि हम उसे इस इश्वर को अपबा कहकर बुकारें वो हमारा पिता है प्रार्थना करें प्रार्थना करें अपने मन में कहें प्रभू तु मेरा पिता है तु मेरा पिता है अउससे रिष्टा कायम करें इस समय उससे रिष्टा कायम करें प्रार्थना करें प्रभू तु मेरा पिता है मैं तेरी आराधना करता हूँ मैं तेरी अराधना करता हूँ अपने हाथ दुख अपने हिर्दे से लगाएं और एक साथ कहते जाएंगे मेरे साथ पिता परमेश्वर मैं करता हूँ तेरी अराधना तेरी स्तूती तू मेरा जीवन सर्वस्वभी ले तेरी आराधना तेरी स्तूती अपने हाँ आपा पिता आपा पीता आपा पिता आपा पिता आपा पीता आत्मा से पुकार उठें अपा पिता अभापी ता, अभापी ता, अभाप ता आप पीता मेरे पीता है डेता मेरे चाली यानं सेव सर्क्रा वरकर हालेलुया, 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 हालेलुया प्रभु येसु ने कहा यदि पुत्र तुमें स्वतंत्र करेगा तो तुम सच्मु स्वतंत्र हो जाओगे इस समय हम मुक्ती की माला विंती करने जा रहे हैं असत्य और न्याय पर टिका हुआ देश कभी भी स्वतंतरता का अनुभव नहीं कर सकता चाहें वो इंसान हूँ जूट के साय में कोई भी सुरक्षित और स्वतंतर नहीं रह सकता प्रभु येशु ने कहा तुम सत्य को पहचानोगी और सत्य तुम्हें स्वतंतर बना देगा सत्य ही मनुष्य को स्वतंतर बना देता है प्रभु येशु सत्य हैं और जो प्रभु येशु का नाम निरंतर लेता है येशु ने बंदुनों से स्वतंतर करते हैं आईए समय, हम मुक्ति की माला विंती करेंगे हे हमारे पिता, तु जो स्वर्ग में, तेरा नाम पवित्र माना जावे तेरा राज जी आवे, तेरी इच्छा जैसे स्वर्ग में, वैसे स्पर्थी पर बेपूरी हो प्रणाम मरिया, कृपा पूर्ण प्रभू तेरे साथ, दहने तु इस त्रियों में, और धने तेरे गर्ब काफल येशू हे संथ मरिया, प्रमेश्व की महा प्रात्मा करम पात्रियों के लिए, अब और हमारे मरने के समय, आमें इस समय हम सबसे पहले प्रात्मा करने जा रहे हैं, विशेशुप से जो क्रोध, इरश्या, घमंड के बंधन में और विशेशुप से वासना के बंधन में, इन चार बंधनों से चुटकारे के लिए स्रात्मा करेंगे वासना गमंड इर्श्या और क्रोध जिन लोगों को ऐसा अनुभव होता है कि उन्हें बार बार क्रोध आता है वासना है बहुत अदिक इर्श्या करते हैं या किसी तरह से गमंड का कोई लक्षण है इस समय येशु ही आपको स्वतंत्र कर सकते हैं आपका जबाब होगा मैं सच मुझे स्वतंत्र हो जाओंगा बोलिए मैं सच मुझे स्वतंत्र हो जाओंगा यदि येशु मुझे स्वतंत्र करेगा मैं सच मुझे स्वतंत्र हो जाओंगा मैं सच मुझे स्वतंत्र हो जाओंगा मैं सच मुझे स्वतंत्र हो जाओंगा मेरे पीछे बोलेगा हे प्रभु येशु मुझे पर दया कर मुझे चंगा कर मुझे बचा और मुझे मुक्ति प्रदान कर हालिलूइया दूसरा भेद हम चड़ाएंगे विशेशुप से कर्ज और गरीवी के बंदन में जितने लोग हैं याद रखें कर्ज भी एक बंदन है और गरीवी भी एक बंदन है जितने लोग इस बंदन में पड़े हुए हैं कर्ज कई वर्षों से कर्ज है लिया है लेकिन दे नहीं पाते हैं या गरीव हैं बहुत अदिक या गरीवी और कर्ज एक बंदन है जितने लोगों को ऐसा अनुबव होता है वे अपने दाहिना हाथ उठा करें समेज भेत को चड़ाएंगे और हम सभी इन लोगों के लिए प्रार्थना करेंगे कि प्रभू आज हजारों परिवारों को कर्ज और गरीवी के बंदन से मुक्त करें आपका जवाब होगा मैं सच मुझे स्वतन्तर हो जाओंगा बोलिए मैं सच मुझे स्वतन्तर हो जाओंगा यदि येशु मुझे स्वतन्तर करेगा मैं सच मुझे स्वतंतर हो जाओंगा मैं सच मुझे स्वतंतर हो जाओंगा मेरे पिछ दोराईएगा हे प्रभु येशू मुझे पर दया कर मुझे चंगा कर मुझे बचा और मुझे मुक्ती प्रदान कर हम इस समय प्रार्थन करने जा रहे हैं जो लोग रोग के बंदन में डॉक्टरों से इलाज कराया लेकिन फिर भी ठीक नहीं हो पाते हैं डॉक्टर बिमारी को पकड़ नहीं पाते हैं कई वर्षों से बिमार हैं लेकिन बिमारी का कोई पता नहीं चल पाता है ये बंदन है वचन में लिखा हुआ अगर आप पढ़ेंगे स्तोतर गरंत उसके अध्याय एक सो साथ वाक्य सत्रा में कुछ लोग अपने कुकर्मों के कारण बिमार पढ़ गये थे हमारी कुकर्म हमें बंधन में डाल कर हमें बिमार बनाते हैं आज इस समय हम प्रार्थन करेंगे येशु के नाम पर ऐसे पंधनों में पढ़े हुए एक एक रोगी को इसी समय चुटकारा मिले येशु के नाम पर हर बंधन में पढ़ा हुआ रोगी इसी समय येशु मसी नाजरी के नाम पर स्वतंतरता किया घोशना करते हम यहां से वे स स्वतंत्र हो जाएं आपका जवाब होगा मैं सच मुझे स्वतंत्र हो जाओंगा अपने दाहिने हाथ को उठा कि हम प्रार्दना करेंगे यदि येसु मुझे स्वतंत्र करेगा मैं सच मुझे स्वतंत्र हो जाओंगा यदि येसु मुझे स्वतंत्र करेगा मैं सच मुझे स्वतंत्र हो जाओंगा हे प्रभु येशू, मुझे पर दया कर, मुझे चंगा कर, मुझे बचा, और मुझे मुक्ति प्रदान कर, इस समय हम प्रार्थन करेंगे नशे में पड़े हुए लोगों के लिए, नशा एक बंदन है, कई बहने फोन करके रोती हैं, हमारे प्रेटावा नंबर पे कितनी बह हैं, कि मेरे पती के लिए प्रार्थन करना भाई, फादर जी, कि मेरा पती बहुँँ शरा पीता है, ओ ये बंदन है, नशा एक बंदन है, कई तरह के नशे लोग करते हैं, परिवार के परिवार बरबाद हो रहे हैं, आज इस समय हम प्रार्थन करेंगे, प्रभु के वचन में लिखा हुआ है, इश्वर का पुत्र इसलिए प्रकट हुआ कि वो शैतान के कारिये समाप्त कर दे, मैं हम प्रार्थन करते हैं, प्रभु हमारे साथ सभी लोग मिलकर इस समय प्रार्थन करते हैं, इस समय हजारों लोगों को इसी समय, नशे के बंदन से मुक्ती मिले, उनके अंदर से नशे का दुष्ष्टात्मा येसु मसिय नाजरी की नाम पर निकल जाए। प्रार्थना करते हैं प्रभु जू उनके अंदर से नशा, खाने, पीने की इच्छा इसी समय खत्म हो जाए। उन्हें पवित्रात्मा का भी शेक मिले, पवित्रात्मा उन्हें अभी शेक देकर इस बंदन से मुक्त करें, यदि आपके परिवार में कोई नशेडी है, उसे इस समय प्रभु के हाँ तुमें समर्पित करें और प्रार्थना करें, यदि आप घुटना हो सकतें, घुटने ह कर प्रार्थन करें और कहेंगे मेरे पीछे आपका जवाब होगा येशु मैं सच्मुझ स्वतंत्र हो जाओंगा बोलिए येशु मैं सच्मुझ स्वतंत्र हो जाओंगा बोलिए येशु मैं सच्मुझ स्वतंत्र हो जाओंगा यदि पुत्र मुझे स्वतंत्र करेगा यदी पुत्र मुझे स्वतंतर करेगा मेरे पीछ दोराएंगे करप्या हे प्रभु येशु मुझे पर दया कर मुझे चंगा कर मुझे बचा और मुझे मुक्ति प्रदान कर हम प्रार्थना करें इस समय अंतिम भेद में निसंतान दंपतियों के लिए निसंतान ता एक बंदन है कई तरह से निसंतान लोग हैं हो सकता उनकी गलतियों की वज़ा से प्रभु से माफी मांगते हैं प्रभु उन पर दहा कर उनकी गलतियों को शमा करना प्रभु प्रभु तुने अन्ना की प्रार्थना को सुना जो बांज थी प्रभू आज कई वहने बांजपन के शिकार हैं जिसके कारण उने कई तरह की बाते जुननी पढ़ती है अत्याचार सेना पढ़ता मैं प्रार्थना करता हूँ प्रभू इस समय उनके बांजपन से उनने मुक्ती दे कई लोगों के गर्भ भी नहीं है प्रभू जी लेकिन तेरे लिए सब कुछ संभव है हम प्रार्थना करते हैं प्रभू उन्हे नया गर्भ दे देना ऐसे निस्संतान दंपंतियों को प्रभू के हातों में देते हुए हम प्रार्थना करेंगे प्रभु उन्हें स्वतंत्र करेंगे आपका जवाब होगा वे सच्मुझ स्वतंत्र हो जाएंगे बुलिए यदि यसू ने स्वतंत्र करेंगे वे सच्मुझ स्वतंत्र हो जाएंगे मेरे पेचे दोर आएंगे गर्पया, हे प्रभु येशू, मुझे पर दया कर, मुझे चंगा कर, मुझे बचा, और मुझे मुक्ती प्रदान कर, अपने दोनों हातों को खोलिये इस समय, पवित्र आत्मा जो हमें बंदुनों से मुक्त करता है, उसके अभिशेक के लिए समय ह प्रार्थन करने जा रहें, येशू ने कहा, किन्तु वह पवित्रात्मा तुम पर उतरेगा, और तुमें सामर्थे प्रदान करेगा, वो पवित्रात्मा हमें सामर्थे देता है, पाप पर, बुराई पर, विजे पाने का सामर्थे, शैतान से लड़ने का सामर्थे, अंद यह स्प्वाघ़ना दुआ पॉस्प्वाभनतर माख्रश को टुआ हे बावनात्मा कर आए हे बावनात्मा क्तिक आया हे बुझे एμαत्मा क्तिक काहि काहिर हे इता क्तिक दू यूसरिए मुझे वर्दान देने, जीवन देने, ये पावन आत्मा दुआ मुझे वर्दान देने, जीवन देने, ये पावन आत्मा दुआ हे पावन आत्मा दुआ, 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 हे पावन आत्म मुझ में प्रेम की बाती जला हे प्रेम दाता ज्ञान प्रदाता हे पावनात्मा दुवा हे प्रेम दाता ज्ञान प्रदाता हे पावनात्मा दुवा एक साथ हे पावनात्मा दुवा ने पावनात्मा दुवा ने पावनात्मा दुवा हलेलुईया येशु की इस्तुती हो येशु को धन्यवाद येशु की अराधना हो हे प्रभु मुझे चंगा कर तो मैं चंगा हो जाओंगा हे प्रभु येशु मुझे शान्ती प्रदान कर तो मुझे शान्ती मिलेगी मैं आपकी अराधना करता हूं मैं आपकी अराधना करता हूं हालेलुईया स्त्रोतकार कहता है प्रभु अपनी प्रजा को बल प्रदान करेगा शांती का आशिर्वात देगा वह जीवन भर तुझे सुक शांती प्रदान करता और तुझे गरूड की तरा चिरजीवी बनाता है उसके मार्ग रमनिय है उसके सभी रास्ते शांती में है हालेलुया किन्तो प्रभु ने उसे आश्वासन दिया तुम्हें शांती मिले मत डरो तुम नहीं मरोगे हालेलुया प्रभु कहता है मैं देश भर में शांती बनाए रखूँगा जिससे तुम निर्भय होकर सुख की नीन्द सो सको हालेलुया प्रेजनो विश्वास करना की प्रभु ये कहता है कि मैं देश भर में शांती बनाए रखूँगा जिससे कि तुम सुख की और चैन की नीन्द सो सको ना जाने कितने ही लोग हैं इस दुनिया में जो चैन की नीन्द नहीं सो पातें जो हमेशा हमेशा बेचैन रहते हैं भविश्य को लेकर चिंता में रहते हैं लेकिन प्रभु ये बादा करता है कि मैं तुम्हारे देश में तुम्हारे घर में शांती बनाए रखूँगा जिससे कि तुम चैन की नीन्द सो सको बलो आमेन हालेलुईया इतना ही नहीं गणना गरंत अध्याई 6 पत संख्या 26 में प्रभु का वचन ये कहता है कि प्रभु तुम लोगों पर दया दृष्टी करे और तुम्हें शांती प्रदान करे इस वक्त आप लोग जो मेरे साथ यूट्यूब पर ओनलाइन इस प्रार्थना में भाग ले रहे हैं ये वचन आपके लिए हैं जो वेधी के सामने बैठें ये वचन आपके लिए हैं प्रभु ये कहता है कि मैंने उन्हें आश्वासन दिया कि तुम्हें शांती मिले तुम मत डरो तुम नहीं मरोगे अगर आज कोई ये सोच रहा है कि मैं मर जाओंगा मेरा जीवन समाप्त हो रहा है अब मैं बुड़ा हो गया हूँ अब मैं नहीं बचाओंगा प्रभु कहता है तुम विश्वास कर और मेरी महिमा देखेगा मैं तुझे सांत्वना देता हूँ आशा प्रदान करता हूँ म दर तो नहीं मरेगा हम जानते हैं हिजकिया के विशे में राजाओं के दूसरे ग्रंत में हम पढ़ते हैं कि राजा हिजकिया बिमार पड़ा उसके शरीर पर एक बहुत बड़ा फोड़ा हो गया था वो मरना नहीं चाहता था उसने रो रो कर आसु बहा कर दिवार की और प्राचन कहता है लोग तेरे पास आते हैं इसलिए क्योंकि तू उनकी प्रात्नाओं को सुनता है तो इसी तरह हिजकिया गडगड़ाया चिलाया आसु बहाए और उसने अपनी जवानी के दिनों में किये गए अच्छे कामों को उसने परमेश्वर को याद दिलाया परमेश्वर प्रसन हो गया उसने ये शाय को वापस बेजा जाओ उसे कहो कि वो नहीं मरेगा मैं उसे पंद्रा वर्ष का जीवन और परदान करता हूँ इसलिए प्यारे भाईयो और मैंनो प्रभू आज की संध्या आप से वादा कर रहा है The Lord is promising you कि वो अपनी कृपा आप पर बनाए रखेगा उसकी शान्ती आपके घर में सदा बनी रहेगी आप नहीं मरेंगे इसलिए आप विचलित ना हो इन बातों पर विश्वास करना और आज आप महिमा देखेंगे आमेन, हालेलुईया, हे प्रभू येशू, आज के वचन मेरे जीवन में, मेरे परिवार में उद्धार लाएं हर प्रकार की बुराई से मुझे आजाद कीजिए, सभी बंधनों से मुझे आजाद कीजिए, हालेलुईया तो मैं मनंचिंतन कर रहा था कि प्रभू आज तेरी प्रजा के लिए, तेरे बच्चों के लिए आप क्या कहना चाहते हैं आप अपने इस दास के द्वारा इन बच्चों से क्या कहना चाहते हैं और मैं यूँ ही बाइबल पढ़ रहा था तो प्रभू ने प्रेरना दी कि मेरे बच्चों से कहना कि ये घबराएं नहीं, मुझ में विश्वास करें और इश्वर में विश्वास करें और मेरे उन बातों पर विश्वास करें और जो मैंने चमतकार दिखाए हैं और जो मैंने काम किये हैं उन पर ये विश्वास करें तो प्रियजनों विश्वास हमारे जीवन में हैं एक ऐसी चीज है जिसके द्वारा हम हमेशा आगे बढ़ते रहते हैं बाधा पर बाधा हम पार करने लगते हैं। अगर हमारा विश्वास मजबूत होता है, तो हम एक के बाद एक सोपान पार करने लगते हैं। लेकिन अगर हमारा विश्वास कमजोर है, तो हम हार जाते हैं, हम तूट जाते हैं, बहुत जल्दी निराश हो जाते हैं। तो बाइबल में बताती हैं कि विश्वास इश्वर का वरदान है विश्वास क्या है यह इश्वर का वरदान है हम किसी को जबर्दस्ति यह विश्वास नहीं दे सकते हैं आप किसी को जबरदस्ती ये विश्वास नहीं दे सकते किसी का हाथ पकड़ कर जबरदस्ती आप उससे ये नहीं कहते हैं कि तुम इसमें विश्वास करो बाइबल बताती है कि जब तक पिता उसे अपनी ओर आकरशित ना करे तब तक वो विश्वास नहीं कर पाएगा क्योंकि विश्वास इश्वर की ओर से प्रदत वरदान है आत्मा की ओर से दिया गया ये गिफ्ट है और जिनको ये मिल जाता है और जो उसे धारन कर लेते हैं, वो कभी भी हारते नहीं है पीछे मुड़कर नहीं देखते हैं बोले आमेन हालेलुईया हे प्रभु येसु मेरे हिर्दे को मेरी आखों को मेरी आत्मा को मेरे कानों को खोल दीजिये जिससे मैं विश्वास कर सकूँ हालेलुईया हालेलुईया तो जब तक कोई अपनी विश्वास की आखों को नहीं खोलेगा जब तक अपने हिर्दे के द्वार को कोई नहीं खोलेगा जब तक आप अपने इन कानों को नहीं खोलेंगे और वचन को आप नहीं सुनेंगे तो आप में विश्वास उत्पन नहीं हो सकता है क्योंकि वचन ये कहता है सुनने से विश्वास उत्पन होता है परंतु क्या सुनने से ईश्वर का वचन सुनने से विश्वास उत्पन होता है दूसरी किसी बात से नहीं और संत पौलुस कहता है जो सुना जाता है वो ईश्वर का वचन है तो येशु ने कहा जब तक पिता आकर्शित ना करे कोई मेरे पास नहीं आ सकता है जब तक ईश्वर की और से ये बर्दान आपको आपके परिवार को आपके बाप दादा को आपके बच्चों को नाती पोतों को संतानों को ये प्रभू अपनी और जब तक आकर्शित ना करे तब तक प्यारे भाईयों और मैं कोई भी विश्वास करने में असमर्थ है लेकिन परमेश्वर किस व्यक्ति को अपनी और आकरशित करता है कहता है वचन हम पढ़ते हैं कि जो आत्मा और हिर्दे की सच्चाई से उसकी अराधना करते हैं उसकी खोज में लगे रहते हैं ऐसे अराधकों को पिता चाहता है और उनसे वो प्रसन होता है और लाजमी सी बात है कि उन्हें वो अपनी और आकरशित करता है और वह विश्वास की कृपा पात्र बन जाते हैं इब्राहीम के विशे में हम पड़ते हैं कि इब्राहीम ने परमेश्वर को अपनी धार्मिक्ता से प्रसंद किया अपने धर्म के कामों से उसने परमेश्वर को प्रसंद किया अपने पुर्ण के कामों से उसने परमेश्वर को प्रसंद किया और 75 वर्ष की अवस्था में ईश्वर ने इबराहीम से एक वादा किया कि मैं तेरी संतती को इन तारों के समान असंखे बना दूँगा अगर तू आस्मान में इस आकाश में लगे तारों को गिन सकता है तो गिन रेत के इन कणों को देख मैं तेरी संत्ति को इतना महान बना दूँगा प्यारे भाईयों और बैनों कि तो गिन भी नहीं पाएगा ये उसने एक वादा किया और उसने वादा किया कि वो उसे पुत्र प्रदान करेगा और उसका वंश आगे बढ़ेगा प्रमेश्वर अपने वादे का सच्चा था इबराहीम ने उसे प्रसंद किया ईश्वर ने उसे आशिरवाद दिया तो येसु ने पेतरुस से कहा जब पेतरुस ने जवाब दिया कि हम कहां जाए हैं आपके वचनों में अनंत जीवन का संदेश है आप ही तो हैं जीवन्त मसी ईश्वर के पुत्र हैं तो प्रभू येशु ने उससे क्या कहा सिमोन योनस के पुत्र ये किसी निरे मनुष्व ने तुझ पर ये प्रकट नहीं किया परन्तु ये विश्वास भरी बात मेरे स्वर्गिये पिता ने तुझ पर प्रकट की है तब तु ऐसा बोला है हालेलुया हे प्रभू येशु मुझे भी अंगिकार करने का सामर्थ प्रदान कीजिए हालेलुया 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 तो आज की संध्या के समय हम विश्वेश रूप से प्रार्थना करेंगे कि प्रभू जो हमें सुना रहे हैं जो हमारे वो जीवन में काम करना चाहते हैं इसमें बढ़ने के लिए पवित्र आत्मा मेरी और आप की अगवाई करें इसलिए कहना कि हे पवित्र आत्मा मेरी बुद्धी को संचालित कर हे पवित्र आत्मा मेरी बुद्धी को आलोकित कर हे पवित्र आत्मा मेरी बुद्धी को प्रकाश्मान कर जिससे कि मैं तेरी हजूरी में बैट कर तेरे वचन को मैं ग्रहन कर सकूँ और मैं विश्वास कर सकूँ सू समाचार में हम पढ़ते हैं लुकस रचित सू समाचार अध्याई सत्रा पत संक्या पांच में कि शिश्यों ने कहा गुरुवर हमारे विश्वास को बढ़ाईए क्या बोला? हमारे विश्वास को बढ़ाईए क्या बोला? हमारे विश्वास को बढ़ाईए कहने का मतलब ये है कि हमारा विश्वास घटाया और बढ़ाया जा सकता है हायना हायना हमारा विश्वास घटाया और बढ़ाया जा सकता है वो स्थिर्न नहीं है, वो ये थावत नहीं है, वो कोई ऐसी चीज नहीं है जो पत्थर के समान है जिसे हम घटा और बढ़ा सकते हैं पत्थर तो एक चीज है प्यारे बाई और बैने वो चटान है जिसे हम घटा बढ़ा नहीं सकते लेकिन हमारा विश्वास घटाया जा सकता है बढ़ाया जा सकता है अब आप पूछेंगे कैसे हैं यदि आप प्राथना में लीन रहेंगे धर्म के कामों में आगे रहेंगे पुन के कामों में आगे रहेंगे आपके जीवन में ईश्वर की कृपा का स्तर जो है वो बढ़ता जाएगा और जब आपके जीवन में ईश्वर की कृपा का स्तर बढ़ता जाएगा तो आप अपने विश्वास में द्रड होते जाएगे या यूं कहें कि आपके अच्छे कामों के द्वारा ईश्वर में आपका विश्वास बढ़ता जाएगा और जितना आपका विश्वास बढ़ता जाएगा उतनी ही कृपा आपके जीवन में आपके परिवार में बढ़ती जाएगी मतलब विश्वास बढ़ने लग गया वहीं दूसरी और यदि किसी परिवार में प्रार्थना का महौल नहीं है हर प्रकार के बुरे काम है हर प्रकार के नशों से परिवार पेड़ित है हर प्रकार के लड़ाई जगड़े और बुरे कामों में फसा हुआ है दानपुन नहीं करता है, दश्मांश नहीं देता है, जर्च नहीं जाता है, वचन नहीं पढ़ता है, वचन नहीं सुनता तो क्या होगा? आपका विश्वास कमजोर होने लगेगा आप गिरने लगेंगे आप समाप्त होने लगेंगे क्योंकि आध्यात्मिक उर्जा आपको नहीं मिलेगी तो आप नश्ट होने लगेंगे और थोड़े समय के बाद आप अपने आपको अकेला निराश तूटा हुआ महसूस करेंगे और आपका विश्वास घटता जाएगा घटता जाएगा घटता जाएगा विश्वास घटेगा तो ईश्वर की क्रपा का स्तर भी क्या होने लगेगा घटने लगेगा यह चुनाव आपके उपर है ये चुनाव विश्वासियों को करना है कि किस प्रकार से मैं अपने विश्वास को घटा सकता हूं या बढ़ा सकता हूं किस प्रकार से मेरे जीवन में ये काम हो सकते हैं कि मैं परमेश्वर की हजूरी में उसकी कृपा में आगे बढ़ता जाऊं और अपने विश्वास में द्रड होता जाओं अगले वचन में हम पढ़ते हैं कि प्यारे भाईयो और बेनो येसु ने अपने शिश्यों से कहा जब उन्होंने उनसे पूछा कि हे प्रभू हमारे विश्वास को बढ़ाईये तो ईसा ने कहा कि मैं तुमसे कहे देता हूँ अगर तुम्हारा विश्वास राई के दाने के बराबर भी हो और तुम इस शेतूत के पेट से कहो कि उठके समुद्र में लग जा तो वो लग जाएगा प्रभू ने एक छोटे से बीज का क्या दिया उधारन दिया राई का दाना येसु की शिक्षा में यही खास्यत थी उनकी भाषा शैली अलगी थी मैं उस बाशा शैली में बड़ा आकर्शन था है मुआ कि बोलने का लह जा है वा्रतलाब करने का उनका जो तरीका था कुझर लोगों को अपनी और आकर्शित करने का तरीका था, वो बहुत अच्छा था वो लोगों की रोज मर्रा की जिंदगी में से क्या करते थे, चीजें उठाते थे और उन चीजों के द्वारा लोगों को बताते थे, छोटे छोटे दृष्टांतों के द्वारा उन्हें शिक्षा देते थे अब देखिए, मेरे और आपके लिए राई का दाना एक मामूली से चीज है लेकिन जब वो प्रभू के शब्द कोश में आ गया, धर्म शास्तर में जब उसका जिक्र हो गया तो प्यारे भाईयो और बेनों उसका महत्व बढ़ गया उसका महत्व हम जान गए, पहचान गए और येसु ने राई के दाने का उधारन दिया और कहा कि अगर तुम्हारा विश्वास राई के दाने के बराबर हो और तुम इस शैतूत के पेड से कहो कि उठके समुद्र में गिर जा तो वो गिर जाएगा अपने आप से पूछिए कि आपका विश्वास कितना बड़ा है क्या राई के दाने के बराबर है अगर है आप में से बहुत सारे लोग कहेंगे मैं विश्वास करता हूँ आप में से बहुत सारे लोग कहेंगे कि मैं तो सब बातों में विश्वास करता हूँ तो प्रभु कहता है कि चल फिर इस शैदूत के पेड़ से कहा कि उठके समुद्र में गिर जा तो वो ऐसा हो जाएगा राई के दाने की खासियत क्या है उसके विशेष्टा क्या है प्यारे भाईयो और मैंनो राई का दाना भले छोटा है लेकिन ठोस है राई का दाना भले छोटा है लेकिन वो बहुत ठोस है मजबूत दूसरी विशेष्टा दाना छोटा होने के बावजूत जब वो उसमें से अंकुर फूटता है और पौधा बनता है तो उसकी डालियों पर आकर चिडियां बसेरा करते हैं और इतना ही नहीं मजदूर को प्यारे भाईयों और बेनों वो छाया देने का भी काम करता है भरी दो पहरी में मजदूर उसकी आड में बैठ कर क्या लेता है? छाया भी प्राप्त करता है देखिए कितनी खासियत है इतना ही नहीं यदि आप राई के दाने को पीसेंगे मिल में तो उसमें से तेल निकलता है और वो तेल प्यारे भाईयों और बेनों गुणों से भरपूर होता है जो हमारे शरीर पर लगाने के लिए खाने के लिए और अनेक प्रकार की आश्चदियों में इस्तिमाल किया जाता इतनी खासियत है और अगर उसकी खासियत ढूंडते रहेंगे तो आप प्यारे भाईयों और मैंनों आश्चरे चकित हो जाएंगे इसलिए प्रभू ने इस छोटे से राई के दाने का सद्रिष्टांत दिया और उन्हें उधारन के द्वारा उन्हें समझाया हालेलूईया हे प्रभू येशु आपका वचन कहता है जो प्रभू पर भरोशा रखते हैं विसियोन परवत के सद्रश हैं जो अटल है और सदा बना रहता है हालेलूईया तो ईश्वर की महिमा देखोगी ये शाय नभी का ग्रंथ अध्याए साथ पत संक्या नौ यदि तुम्हारा विश्वास द्रड नहीं तो तुम निश्चे ही विचलित हो जाओगे हालेलूईया तो हमारा विश्वास प्यारे भाई प्यारी बेन राई के दाने के बराबर होने की आवशकता है राई के दाने के बराबर मतलब अगर आपका विश्वास थोड़ा सा भी है तो वो मजबूत हो वो ठोस हो द्रडचटान के ऊपर बना हुआ घर जिसकी नीव गहरी और मजबूत जगा पर डाली गई है ऐसा मुझे और आपको विश्वास करने की आवशकता है अब आप पूछेंगे कि फादर जी हम कौन सी बातों पर विश्वास करें हम किन बातों पर विश्वास करें तो प्रभु का वचन ये कहता है कि हे इजरायल सुन तेरा इश्वर एक मातर इश्वर है तू उस पर श्रढधा रख अपनी पूरी शक्ति से अपने पूरे हिर्दे से अपनी पूरी आत्मा से उस पर श्रद्धारक और उसे प्यार कर प्रियजनों हमारा परमेश्वर एक मात्र ईश्वर है कोई दूसरा नहीं उसके सिवा विश्वासियों को ये विश्वास करने की आवशक्ता है सबसे पहले हर एक विश्वासी को ये विश्वास करने की आवशक्ता है कि आपका इश्वर जिस पर आप विश्वास करते हैं वो कोई काल्पनिक घटना का पात्र नहीं है वो कोई काल्पनिक घटना का पात्र नहीं किसी कहानी का पात्र नहीं है परंतु वो जीवित परमेश्वर है जो राज्य करता है जो सुन सकता है जो देख सकता है जो बोल सकता है जो महसूस कर सकता है और हम उस परमेश्वर की आराधना करते हैं इबराहीम और याकुब और इसहाग का परमेश्वर जो हमारे पूरवज है हम उस परमेश्वर की अराधना करते हैं उसके जैसे ना तो आज तक कोई हुआ ना कोई होगा उसके जैसे ना तो आज तक कोई बोला और ना ही कोई बोल सकता है इसलिए विश्वासियों को मसीयों को सबसे पहले इस बात के लिए प्रार्थना करना चाहिए कि हे पिता इश्वर मुझे इन तमाम बातों को ग्रेंड करने और इन में द्रड़ बने रहने की कृपा प्रदान कर हालेलुया इसलिए हम बार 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 बाइबल में पढ़ते हैं कि जब परमिश्वर ने अपने नभीयों को चुना उन लोग किसी ना किसी प्रकार से कमजोर थे कोई तोतला था तो कोई बोल नहीं सकता था प्रवचन नहीं कर सकता था तो किसी को डर लगता था बोला मैं नहीं जाओंगा मैं कैसे करूंगा मुसा ने कहा मुझे तो कुछ आता है नहीं मैं कैसे जाओंगा उसने कहा नहीं तू डर्मत मैं तेरे साथ हूँ सबसे बड़ी बात विश्वासियों के लिए विश्वास करने के योग ये है परमेश्वर का वचन डर्मत मैं तेरे साथ हूँ याद कीजिए जब परमेश्वर ने मुसा को बुलाया और उससे कहा कि मैंने अपनी प्रजा के आसुओं को देखा है जाओ और मिस्र की गुलामी से राजा फिराओ उनकी गुलामी से मेरी इस प्रजा को क्या करके लाओ रिहा करके लाओ आजाद करके लेके आओ तो उसने कहा मैं कैसे उन्हें बताऊंगा कि तुने मुझे भेजाएं वो कैसे मुझे पर विश्वास करेंगे उसने कहा तू डर मत मैं तेरे साथ हूँ एक सुन्दर गीत हम गाते हैं मैं नहीं डरूंगा बस मैं विश्वास करूंगा आज की रातरी प्रियभाई प्यारी बेहन पहली बार अगर कोई ये वचन सुनने के लिए आया है या ये वचन सुन रहा है विश्वास करना आज ही आपका सारा बंदन तूट जाएगा प्रभु येश्यू को मुक्ति दाता स्विकार करना जीवित परमेश्वर पर विश्वास करना और वो आपके जीवन में आपको आशिश प्रदान कर सारे बंदनों से पूर बज़ों से चली आई निरठतक जीवन चरिया से आपको अजाद करेगा बोलिए आमेन हालेलुईया मैं ना डरांगा विश्वास करूंगा मैं ना डरूंगा विश्वास करूंगा मैं विश्वास करूंगा मैं विश्वास करूंगा मैं विश्वास करूंगा मैं विश्वास करूंगा येसु मेरी जिन्दगी कभी ना मरूँगा मैं ना डरूँगा विश्वास करूँगा मैं ना डरूँगा विश्वास करूँगा मैं विश्वास करूँगा मैं विश्वास करूँगा ये सुका सी पानी हूँ जरूर लडूँगा मैं ना डरूँगा विश्वास करूँगा मैं ना डरूँगा विश्वास करूँगा मैं विश्वास करूँगा मैं विश्वास करूँगा मैं विश्वास करूँगा मैं ना डरूँगा विश्वास करूँगा मैं विश्वास करूँगा तो सबसे पहली बात विश्वास ये करना है कि हमारा परमेश्वर एक मात्र परमेश्वर है और जिन्दा परमेश्वर है जीवितों का ईश्वर है जो सुन सकता है, देख सकता है, बोल सकता है, चमतकार दिखाने वाला परमिश्वर है और जिसने पुरानी विवस्था में हम पढ़ते हैं कि इस्राइलियों को मिश्वर की गुलामी से अजाद किया और महान, चिन और चमतकार दिखा है ये सबसे पहली बात विश्वास करता है, दूसरी बात हमें विश्वास करने की आवशक्ता है कि इश्वर हमारे जीवन में कारिय करता है, वो है, वो इस संसार को चलाता है तीसरी बात हमें ये विश्वास करने की आवशक्ता है कि परमेश्वर ने, प्यारे भाईयों और बेहनों, पवित्र आत्मा के सामर्थ से येश्व को माता मर्यम के गर्ब में उतारा और वो इंसान बनकर इस धर्ती पर आकर हमारे बीच में रहा और उसने कोडियों को चंगा किया, मुर्दों को जिलाया, अंदों को आखें, बैरों को, कान, गुंगों को वानी, लंगणों को पाउं दिये, अर्दांग, रोगियों को चंगा किया क्रूस पर उसने अपने प्राण निचावर कर दिये, और अपने शरीर से अपने रक्त की एक-एक बूंद उसने बहा दी, जिससे कि आप और मैं चैन की नींद सो सकें, आप और मैं शान्ती में रह सकें, आप और मैं स्वर्ग के अधिकारी बन जाएं चौथी बात हमें ये विश्वास करने की आवशक्ता है, कि येश्यो मसी पवित्र आत्मा के द्वारा मा मरियम के गर्ब में आया, कुमारी मरियम से जन्मा, पॉंतुस पिलातोस के समय उसने दुख भोगा, उसने कोडे खाए, क्रूस पर छढ़ाया गया, तीन घंटे से ज जीवन के बीच में वो लटकता रहा, अपरादियों को उसने शमा किया, वो मर गया, गाडा गया, दफनाया गया, और पिता इश्वर ने पवित्र आत्मा के सामर्थ से रोमियों के पत्र में हम पढ़ते हैं, कि येश्यो मसी को मुर्दों में से जिलाया, ये मुझे और करने की आवशक्ता है, कैसे विश्वास करेंगे, बाईबल में बताती है, कि मुझे अंगिकार करना, हिर्दे में विश्वास करना कि इशा मसी ही प्रभू है, क्यूंकि पिता इश्वर ने फिलिपियों के पत्र अध्याइदो पत्संख्या आठ और उससे आगे हम पढ़त हैं कि उसे इस धर्ती पर संशार में इस दुनिया में सबसे बड़ा और सर्वस्रेष्ठ नाम उसने किसको दिया है इसा मसी को दिया उसका नाम सुनकर सारी जातियां सारे लोग उसके सामने गुठना टेकें और हर एक जुबान बोले कि इसा ही प्रभू है बोले आमें आमें हालेलूया है प्रभू येसू मैं इन वचनों को ग्रहन करता हूं विश्वास करता हूं आप एक मात्र इश्वर हैं जीवित परमेश्वर हैं हालेलूया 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 छटवी बात विश्वासियों को ये विश्वास करना है कि आपके साथ है। याद कीजिए, मती के जू समाचार में हम पड़ते हैं, अध्याय अठाईस व्तसंग के की जाते जाते प्रभु ने कहा कि मैं संसार के अंत तक तुम्हारे साथ हूँ, इश्वर ने जिने बुलाया, उनसे कहा कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, उसने नभीयों को चुना, उनसे कहा मैं तुम्हारे साथ हूँ, येश्यू ने अपने शगिर्दों से कहा कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, मैं पिता से निवेदन करूँगा और वो एक सहायक भेजेगा, जो तुम्हारे साथ रहेगा, जो तुम्हारी सहायता करेगा, जो तुम प्रभु येसू आपके ये वचन मेरे जीवन में पूरे हो जाएं हालेलुईया इबरानियों के पत्र में हम पढ़ते हैं अध्याए आठ में प्यारे भाईयो और मैंनों प्रभु का वचन ये कहता है इबराहीम के विश्य में पढ़ता है कि विश्वास ही के कारण इबराहीम जो था वो धर्मी माना गया विश्वास ही के कारण नू को बचा लिया गया विश्वास ही के कारण हनोक जो था इस पृत्वी से शरीर समेत जो था वो उपर उठा लिया गया ये विश्वास के कारण ही हुआ ऐसा अन्य था उनमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी केवल वे परमेश्वर में विश्वास करने में सुद्ध थे द्रड थे इसलिए परमेश्वर ने उन्हें ये वर्दान प्रदान किये बाइबल में दो व्यक्तियों का जिक्र है एक हनोक का और एक एलिया का जिसे परमेश्वर ने शरीर समेथ उठा लिया प्यारे भाईयों और बेनों इसलिए विश्वासियों को इन वच्णों पर विश्वास करने की आवशकता है इतना ही नहीं प्यारे भाईयों और बेनों आप कैसे जानेंगे कि हम विश्वास करें तो किस पर करें, किस चीज पर करें तो Bible हमें बताती है कि मुझे और आपको ये जो वचन दिया गया है ये विश्वास करना है कि ये परमेश्वर का वचन है अब परमेश्वर आज भी अपने लोगों से वचन के द्वारा बातें करता है और उसका वचन जब बोला जाता है तो वहाँ पर लोग शान्ती प्राप्त करते हैं सांत्मना प्राप्त करते हैं उनके जीवन में चंगाई आती है इसलिए अपने उस इश्वर को जानना जो जिन्दा है अपने उस इश्वर को जानना जो जिन्दा है विडंबना है लोगों की आज के इस युग में कि वो कुछ विश्वास तो करते हैं कुछ धरम पर चलते हैं दानपुन्न करते हैं लेकिन जिस किसी परमेश्वर की अराधना करते हैं वो उसके विशे में नहीं जानते हैं उसके विशे में जानते नहीं इसलिए आज प्रभू ने कहा कि मेरे बच्चों से कहना कि ये मेरे विशे में जाने पहचाने और मुझे अनुभव करें मेरे विशे में बाइबल से पढ़ें और कहा कि तुम इन्हें बताओ कि परमेश्वर कितना महाने इसलिए मैं बार बार आप से कहता हूँ कि परमेश्वर जितना बड़ा है उसे उतना बड़ा देखने की कोशिश करना परमेश्वर जितना बड़ा है उसे उतना बड़ा देखने की कोशिश करना वो कोई ऐसी चीज नहीं है कि आप के घर के जरोखे में लाके रख दिया जाए और वहां रोज आप उसकी धूप बत्ती करते रहें प्यारे भाईयों और बैनों वो इंट पत्थरों के में नहीं रहता है वो मनुष्य के हिर्दे में रहता है और मनुष्य का हिर्दे बहुत बड़ा है जब ये बड़ा होता है तो बहुत बड़ा हो जाता है जिसकी कोई सीमा नहीं होती लेकिन जब ये संकुचित हो जाता है छोटा हो जाता है कि प्यारे भाईयों और बैनों इसमें अपने बाप के लिए मा के लिए किसी बहन या भाई के लिए भी जगा नहीं रहती है सोचिए ध्यान करिए जरा मनन चिंतन करिए इसलिए मसीयों की विश्वासियों की सबसे बड़ी बपोती जानते हैं आप लोग क्या है आपका सबसे बड़ा धन जानते हैं आप क्या है इश्वर का सानिद इश्वर का साथ जो है वो आपका सबसे बड़ा धन है जिस पर आपको मसीयों को विश्वासियों को विश्वास करने की आवशक्ता है जितना जादा आप ईश्वर के विशे में जानेंगे उतना जादा आपका विश्वास बढ़ेगा सुनना ध्यान से जितना जादा आप ईश्वर के विशे में जानेंगे उतना जादा आपका विश्वास बढ़ेगा जितना ज्यादा आपका विश्वास बढ़ेगा उतनी ज्यादा आपके जीवन में कृपा बढ़ती जाएगी और जितनी ज्यादा कृपा आपके जीवन में रहेगी अनोइंटिंग आपके जीवन में रहेगी उतनी आशीश आपके जीवन में देखने को मिलेगी और जब आपके घर में आशिश होगी तो आपके घर में जो आएगा आप से जो मिलेगा वो भी आशिशीत हो जाएगा देखिए कितना महान है प्यारे भाईयो और बेनो प्रभु का प्रेम हमारे लिए इसलिए बाइबल में बताती है रोमियो के पत्र में हम पढ़ते हैं कि जब इश्वर हमारे साथ है तो कौन हमारा विरोध कर सकता है कोई भी हमारा विरोध नहीं कर सकता है मैं क्यों डरूँगा जब तू मेरे साथ है इसलिए बाइबल हमें बताती है निर्गमन गरंत अध्याई 34 में हम पढ़ते है प्रभु का वचन हमें बताता है मूशा प्रभु के आज्या नुसार पत्थर की वो दो पाटियां हाथ में लिये हुए बहुत सबेरे सिनाई परवत पर चड़ा प्रभु बादल के रोप में उतर कर उसके पास आया और अपना प्रभु नाम प्रकट किया प्रभु ने उसके सामने से निकल कर कहा प्रभु प्रभु एक करुणा मई तथा करपालू ईश्वर है वो देर से क्रोध करता और अनुकंपात था सत्प्रतिग्यता का धनी है वो हजार पीडियों तक अपनी कृपा बनाए रखता और बुराई अपराद और पापों को क्या करता है शमा करता है मूशा ने तुरंत दंडवत कर उसकी अराधना की और कहा कि प्रभू यदि मुझ पर तेरी क्रपा द्रिष्टी है तो मेरा प्रभू हमारे साथ चले घर के मुखिया को पती पतनी को यह कहने की आवशक्ता है कि यदि मेरे परिवार पर मेरे बच्चों पर तेरी क्रपा द्रिष्टी है तो मेरा परमेश्वर मेरे साथ रहे देखने को मिलते हैं, विश्वास के विशे में हम पढ़ते हैं, संत पॉलुस एक सुन्दर परिभाश्या हमें बताता है, कि विश्वास उन बातों की स्थिर प्रतीक्षा है, जिने हम देखते नहीं है, परंतु हमें पता है कि वो है, मैं और आप उनी चीजों को पाने के लि जिससे कि हम उस देश में चलें, जहां पर दूद और मदू की नदिया बैती हैं, जहां पर परमेश्वर की रूख का मसा हमेशा चाये रहता है, जहां पर हम मही मानवित किये जाएंगे, जहां पर हम ईश्वर की मेच पर बैटकर भोजन करेंगे, यही हमारा विश्वास है ये वो पाते हैं जिने हम देखते नहीं है परंतु हमें विश्वास है कि वो हमारे लिए रखी गई है आज इसी विश्वास के द्वारा प्रभु हमें आशीश प्रदान कर रहे हैं और वो कहता है कि जो मुझ में विश्वास करेगा, मुझसे भी महान और बड़े काम करेगा, बोले आमेन, आलेलुईया, आईए हम चंगाई की प्रात्ना में जाएंगे, इस वक्त बंधन तूटे, हर प्रकार के अविश्वास का बंधन तूटे, हर प्रकार के तंत्र मंत्र जादू टोणे, और आकाश की दुष्ट शक्तियों के बंधन तूटे, और प्रभु हमें आजाद करे, स्वतंत्र करे, पवित्र आत्मा हमें स्वतंत्र करे। आत्मा के आनंद से, दिल मेरा भर दे प्रभु गाएं आत्मा के आनंद से, दिल मेरा भर दे प्रभु गाएं आत्मा के आनंद से, दिल मेरा भर दे प्रभु गाएं आत्मा के आनंद से, दिल मेरा भर दे प्रभु गाएं आत्मा के आनंद से, दिल मेरा भर दे प्रभु गाएं आत्मा के आनंद से, दिल मेरा भर दे प्रभु गाएं आत्मा के आनंद से, दिल मेरा भर दे प्रभु गाएं आत्मा के आनंद से, दिल मेरा भर दे प्रभु गाएं चक जन जालों से दूर रहें, तुझ पर ही विश्वास रहें आत्मा के आनंद से, दिल मेरा भर दे प्रभु गाएं आनंद से, दिल मेरा भर दे प्रभु गाएं आलेलुया, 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 आलेलुया आत्मा बंधन गोड़ो आत्मा चंगाई हमको दो आत्मा एक एक रोफी के बंदन तोड़ना विश्वास हमारा बढ़ा देना अविश्वास का बंदन तोड़ना विश्वास विद्रण बना देना अब शेक दे आत्मा दे वर्दान दे तेरी महिमा करे अल्यलूया इश्वास की महिमा प्रकट हो जाए सारे बंदन तूप जाए अल्यलूया पाफ का अंधेरा हर दिल से तेरी जोती से मिठ जाए एक साथ गाते जाएंगे अल्यलूया बार बार गाते जाएंगे अल्यलूया सुती करने के द्वारा बंदन खूटेंगे करने के द्वारा बंदन आख की मिठ जाएंगे बनलुया तुरू गाली अब जाते हुए Alleluia, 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 Alleluia छोति करें के हललुया आलेलुया लुए आलेलुया लुए बंदन तूटरें शॉॉ आविश्वास का बंदन तूट रहा है बहुत सारे लोगी जो विश्वास करने में असमर्त हैं प्रभु ये बंदन तोड रहे हैं बंदन तूट रहा येश्यू के पवित्र स्यामर α्थी नाम से इसलिए इस वक्त प्राथना करते जाना आपके परिवार से हर प्रकार का बंदन इस वक्त तोडे जिन बंदनों से अजाद होने के लिए प्रार्थना की गई है प्रबु आज वो सारे बंदन तेरे इनबचों के जीवन से निकले हर प्रकार के बंदन से ने अजाद कर हे पवित्र आत्मा इन तमाम लोगों को स्वतंतरता प्रदान कर बोले आमेन आलेलूया सामर्थवान परमेश्वर सर्व्यापी ज्यानी प्रभू येश्य मसी हमारा मुक्दिदाता उद्धार करता आप लोगों को हर प्रकार की अंदकार की शक्ती से अजाद करता है हर प्रकार के रोग से आपको अजाद करता है हर प्रकार की बिमारी से जो लाईलाज है भी आजाद करता है निस संतान दंपत्यों को प्रभू आशीश प्रदान करता है जितने भी लोग अपनी योजनाएं प्रभु को समर्पित कर रहें प्रभु ने पूरा करने का वादा करता है जितने भी लोग लालाज बिमारियों से पिडित हैं लखवे से पिडित चल फिर नहीं सकते हैं इस वक्त बेड रिडन हैं येश्यू के पवित्र सामर्थी नाम से, ईसा मसीन नाजरी के नाम पर उठो और चलो फिरो, येश्यू के पवित्र सामर्थी नाम से, TB की बिमारी, रक्तसराव की बिमारी, लिकोरिया बवासीर भगंदर की बिमारी, येश्यू के पवित्र सामर्थी नाम से, आमेन Be healed in the name of Jesus Amen Be cleansed in the name of Jesus Amen Right now, right now Healing and deliverance I claim In the name of Jesus Yeshu के पवित्र सामर्थी नाम से मैं इस वक्त चंगाई और छटकारे की मांग करता हूँ Yeshu के पवित्र लहू आप पर छिड़कता हूँ Be healed इस वक्त आप मसा हो जाएं मसा हो जाएं इस वक्त अभी शेक को ग्रेंड करें Receive the anointing dear brothers and sisters Yeshu के पवित्र सामर्थी लहू से मैं आपको सिर से लेकर पाउं तक मिलेपन करता हूँ कोई है जो प्यारे भाई प्यारे बेन यहाँ पर दुष्ट आत्मा से पेडित हैं आपको पुराने जीवन की निरर्थक जीवन चरिया से भै की दुष्ट आत्मा से पुराने जीवन की दुष्ट आत्माओं से मैं हर प्रकार की प्रलोबनकारी दुष्ट आत्माओं से अज़ाद करता हूँ आमेन हालेलुईया देश के अधिकारियों को समर्पेद करते हैं सरकारी नुमाइंदों को समर्पेद करते हैं धर्मादेक्षों को संद्पिता फ्रांसिस को समर्पेद करता हूँ, इन पर देया कर, आमेन, ये प्रभू तेरे इन बच्चों पर देया कर, लोकदर्मियों पर देया कर, जितने भी यूट्यूब पर इस वक्त ऑनलाइन प्रार्थना में भाग लेते हैं, जो अपने निवे प्रभू इन पर अपनी दया प्रदर्शित कर, फादर वॉल्टर के लिए, ब्रेना परेरा के लिए, ए प्रभू ये शो इन पर दया कर, तेरा पवित्र लहू इनके उपर लगा देता हूँ, तेरी आत्मा इन पर अधिकार ले, बोले, आमेन, आमेन, हालेलूईया, उस से स्नान कर लेना प्रभू आपको चंगाई प्रदान करेगा विश्वास के साथ। कोई है जो अपनी जिन्दगी में बहुत परिशान है अनेक मार आत्म हत्या करने की कोशिश की लेकिन प्रभू आपको प्यार करता है इसलिए आज आप जिन्दा है प्रभू का धन्यवाद करना। कोई है जो अपने जीवन में बहुत सारे सपने संजोकर बैठा हुआ है परन्तु विश्वास में अधूरा है प्रभू कहता है विश्वास कर और जैसा मैंने तुझ से कहा मेरी आज्या का पालन कर यदि तू मुझसे प्यार करता है तो मेरी शिक्षा पर भी चल और मेरी मह तेरे पीछे-पीछे दोड़ती चली आएगी बले आमेन आमेन हम प्राथना कर रहे हैं विशेश रूप से इसके लिए अम अध्यस्ता करेंगे सुन ले प्रभू जी पोखा विंटी है तुझ से बारवार सुन ले प्रभू जी पोखा विंटी है तुझ से बारवार दया करने वाले चंगा करने वाले ये सुराजा तुने कहा शिमोन शिमोन शैतान को तुम लोगों को गेहूं की तरह पटकने का अधिकार मिला है परन्तु मैंने तुमारे लिए प्राथना की है जिससे कि तुमारा विश्वास नश्ट ना हो जब तुम फिर सही रास्ते पर आ जाओगे तो अपने भाईयों को भी संभालोगे ये प्रभू याद कर जो तेरे पास आया तुने खाली आत नहीं लोटाया अंधों को आखे बैरों को कान घुमगों को वाणी दी लंगणों को पाउं दी अर्दांग रोगियों को चंगा किया मुर्दों को जिलाया पापियों को शमा प्रदान किया जो निराश थे तूटे हुए ते उन्हें धारस मधाया आज तेरे इन बच्चों पर दया कर दे जो किसी ना किसी कारण वश तूटे हुए घर में अशान्ती है शरीर में बेचैनी है जिन्दगी में बेचैनी है हे प्रभू इन्हें अपने प्रेम से भरपूर कर और अपनी चंगाई ने प्रदान कर इस वक्त जितनी भी लोग इस ओनलाइन प्रातना में भाग ले रहें और अंतिम आशिरवाद ग्रहन कर रहें इनके घरों पर आशिरवाद उत्रें इनके चोक्तों पर इनके बिच्छोनों पर घर में आटा गुंदने की परात को प्रभू आशिष प्रदान कर इनके खेत कलियान बेर बकरियां और उनके बच्छों को आशिष दे इनकी संतानों को इनके नाती पोतों को तेरा आशिरवाद प्राप्त हो जाए बंधन तूटे अर प्रकार का बंधन तूटे कर्ज की दुष्टात्मा का बंधन तूटे निसंतानता के बंधन तूटे भगंदर जैसी बिमारी रक्तसराव की बिमारी लिकोर या सफेद दागों की बिमारी ए प्रभू जिनका क्रेटिनेन बढ़ता है उन्हें तु आजा ब्लेंड प्रेशर की बिमारी से अजाद कर, शुगर की बिमारी से अजाद कर, स्किन के इंफेक्शन, खुजली की बिमारी, ब्रेंट यूमर की बिमारी से अजाद कर, तेरा आत्मा इन पर अधिकार ले और इनके परिवारों को आशेश प्रदान करे, मैं तेरा दास तेरे च अपने दासों की वाणी को सच प्रमानित करता है ये प्रभु जितने भी चंगाईयां आज तुने अपने दास के द्वारा अनाउंस की हैं इनके जीवन में पूरी हो जाए प्यारे भाई प्यारी बैन प्रभु के नाम पर गवाही देने के लिए तैयार हो जाना दन्यबाद करते जाना परमिश्वर का क्योंकि वो अनंतकाल तक बना रहता है वो भला है उसका प्रेम अनंतकाल तक बना रहता है वो आपके घरों पर राज्य करे आपको संभाले और आपको सुरक्षित रखे अमारी प्रार्थना सुनले, हमारे उद्धार करता येशो प्रभो के द्वारा आमें पवित्र परंप्रसाद की आराधना हो स्तुति हो महिमा हो सदा सरवदा पवित्र परंप्रसाद की आराधना हो स्तुति हो महिमा हो सदा सरवदा महिमा हो सदा सरवदा सदा सरवदा सर जुकाएंगे प्रभो का शिर्वात ग्रहन करें महिमा हो सदा सर जुकाएंगे प्रभो का शिर्वदा आप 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 जोड़ार दालिया बजाएं प्रभु को धन्यवाद दें सभी आशिशों के लिए जोड़ार दालिया बजाएं तेरा धुमे वाद करता रहू जब तक ये सू में जिन्दा रहू मिट के पुतले में सास तुने भरी दीरे दीरे तुने किया शिश्टी को पुरा पूलों की खुश्बु से जिन्दगी भरी जो बीता अधुरा तुने कर दिया पुरा तेरा धन्यवाद करता रहू जब तक ये सू में जिन्दा रहू जब तक ये सू में जिन्दा रहू तेरा धन्यवाद करता रहू जब तक ये सू में जिन्दा रहू तेरा धन्यवाद करता रहू जब तक ये सू में जिन्दा रहू वोलो प्रभी ये सू मसी के नाम की जये सबको जये सू की प्रभी आपको आशिश दे जब तक ये सू में जिन्दा रहू